स्वागत है मित्रों, इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम Comments के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। C++ में दो तरह की Comments है। एक सिंगल लाइन कमेंट, जिसकी मदद से आप एक लाइन को कमेंट कर सकते हैं, और दूसरी मल्टी लाइन कमेंट। कमेंट का उपयोग जब आप प्रोग्राम के बारे में कोई जानकारी अपने प्रोग्राम में ही लिखना चाहते हैं तो होता है। Comments एग्जीक्यूट होती है, परंतु वह स्क्रीन पर डिस्प्ले नहीं होती। मतलब कि कमेंट की मदद से आप अपने प्रोग्राम का डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हैं। तो चलिए हम Comments का एक प्रोग्राम देखते हैं। पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में हमने एक SimpleProgram देखा था। अब इस प्रोग्राम के बारे में मैं कुछ अगर लिखना चाहता हूँ तो मैं वह कमेंट की मदद से लिख सकता हूँ। पहले सिंगल लाइन कमेंट देखेंगे। सिंगल लाइन कमेंट करने के लिए जैसे यहाँ दिखाया गया है, आप डबल बैकवर्ड स्लैश का उपयोग कर सकते हैं। बैकवर्ड स्लैश लिखने के बाद आप जो भी लिखना चाहते हैं वह एक ही लाइन में लिख दीजिए। तो यह हो गई आपकी सिंगल लाइन कमेंट। अगर आप मल्टी लाइन कमेंट करना चाहते हैं तो पहले एक बैकवर्ड स्लैश लिखिए, बाद में स्टार लिखिए यानी कि एस्ट्रिक साइन, बाद में आप अपनी मल्टी लाइन कमेंट शुरू कर सकते हैं। जब आप मल्टी लाइन कमेंट क्लोज करना चाहते हैं तो पहले स्टार लिखें और बाद में बैकवर्ड स्लैश लिखें। उसके बाद आप अपना कोई भी प्रोग्राम लिख सकते हैं। आप प्रोग्राम में किसी भी जगह कमेंट लिख सकते हैं। तो यह है C++ में दो तरह की कमेंट। धन्यवाद।